यहां पे दो कोशन्स दे रखें आपको और इन में यह बताना है कि बड़ा कौन सा है जैसे फर्स्ट को देखें 2x7 of 3x4 यह वाला और 3x5 of 5x8 यह अगर इसका अंसर निकाले और हम इसका अंसर निकाले तो इन दोनों में से बड़ा कौन होगा इसी तरह का इसका सेकिंड पार चलिए फर्स्ट पार्ट से शुरू करते हैं तो फर्स्ट पार्ट में दे रखा है 2x7 of 3x4 तो हम पहले इसका आंसर निकालेंगे तो 2x7 of का मतलब होता है multiply तो हैं इसको multiply करना है 3x4 से अब multiply में हम यह देखते हैं कि कोई उपर नीचे number अगर कट रहा है तो उसे हम काट लेते हैं तो मैं देखता हूँ कि 7 तो 2 और 3 किसी से नहीं कट रहा लेकिन यह जो 4 है यह 2 से कट रहा है 2 और 4 दोनों 2 के table में आते हैं तो दोनों को मैं 2 से divide करूंगा तो यह 2x2 हो गया औ आप कुछ नहीं कट रहा उपर नीचे तो 1 multiply 3 उपर हा गया है 3 वंजा 3 और नीचे 7 2000 यह हो गया है 40 तो इसका answer मैंने निकाल लिया दूसरे वाले का answer निकालते हैं तो 3 by 5 off किजिए multiply लेंगे और 5 by 8 अब यहाँ पे 5 5 से कटता मुझे दिखाई दे रहा है दोनों 5 के table में आ किसी से नहीं कटता तो हमारे पास सिर्फ यही option है कि उपर की multiply उपर वाले से कर देंगे यानि 3 वंजा 3 और नीचे 1 multiply 8 यानि 8 वंजा 8 अब यह इनके answer तो आगे हैं लेकिन बड़ेर छोटे का हमें तब पता चलेगा जब नीचे के इनके denominator सेम होंगे यहाँ पे denominator सेम नहीं ह करेंगे यानि denominators का LCM लेंगे LCM ले लेते हैं 14 और 8 का सबसे पहले टू से स्टार्ट करते हैं अगर कोई number 2 से divide होता है तो हम तू से ही start करते हैं तो टू से यहां दोनों ही हो रहे हैं इसे 2 से divide करूँगा तो 7 आएगा इसे 2 से divide करूँगा तो 4 आएगा अभी यहां 4 2 से हो 7 होता नहीं है तो as it is उतर जाएगा 2 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 1 आ गया अभी यहां 1 हो गया यानि इसका काम तो खतम हो गया इस 7 को 7 से ही डिवाइड किया जा सकता है 7 को 7 से डिवाइड किया तो 1 आ गया यहां already 1 बन चुका था तो यह जो side में आईए factors यह हमको LCM देंगे तो 2 into 2 into 2 into 7 इनका product करेंगे 2 to 0,4,4,2,0,8,8,7,0,56 यानि 56 LCM है तो इन दोनों के नीचे मुझे 56 ही बनाना है यानि 3 by 14 के नीचे मुझे 56 बनाना है और यहां पे 3 by 8 इसके denominator को भी मुझे 56 ही बनाना है अब मैं ये लगाऊंगा दिमाग कि 14 को क्या करूँ ताकि 56 बन जाए अब 14 से 56 बन रहा है यानि छोटे से बड़ा बन रहा है तो 14 का टेवल में 56 तक पड़ूँगा तो 14, 4 पे 56 आता है 14, 4056 होता है अब यहाँ 4 से किया है तो यहाँ भी मुझे 4 से ही करना पड़ेगा equivalent fraction बनाने के लिए ताकि कोई fraction पे असर ना पड़े अगर यहाँ 4 से किया है तो यहाँ भी उसी नंबर से करेंगे 3, 4000 हो गया है 12 अब यहाँ पे मैं देखता हूँ 8 को मुझे 56 बनाना है तो 8 का table में 56 तक पढ़ूँगा तो 8, 7,000 होता है 56 अग यहां 7 से किया है तो उपर भी 7 से ही करना पड़ेगा 3, 7, 0, 21 अभी जो दो मेरे answers आए है फाइनली एक तो आया है 12, 56 और इस तरफ वाला आया है 21, 56 अब नीचे तो दोनों के same हो गई इस बात का मतलब यह हो गया कि दो बच्चे हैं दोनों का 56, 56 marks का paper हुआ है एक के 12 नंबर आया है 56 में से एक के 56 में से 21 नंबर आया है तो नीचे बराबर होते ही हमें साफ समझ में आने लगता है कि नंबर कौन से जादा है, कौन बड़ा है तो 21 बड़ा है इसके अंदर तो इधर मैं बड़े का निशान लगा दूँगा अब मुझे अपना answer लिखना है इनकी form में, जो मेरे question book में दे रखे है ना, इसकी form में तो therefore, यह जो 21, 56 है, यह किस से आया है यह आया है इस वाली side से और यहाँ पर क्या है, 3 by 5 of 5 by 8, तो यह बड़ा है तो therefore, 3 by 5 of 5 by 8 is greater तो इस तरह से इस question को किया जाता है चलिए इसका second part भी करते हैं second part के अंदर 1 by 2 of 6 by 7, 1 है और दूसरा जो है, 2 by 3 of 3 by 7 है, तो बारी बारी से इनका इनके नीचे में solution करता हूँ यहाँ 1 by 2 of का मतलब हो गया multiply और 6 by 7 अब यहाँ 2 जो है 6 से मुझे कटता हुआ दिखाए दे रहा है क्योंकि 2 के table में 2 और 6 दोनों आते हैं, तो 2 by 1 2 हो गया, और 2 by 3, 06 हो गया, अभी कोई number उपर नीचे नहीं कट रहा है, नीचे 7 है 7 से न 3 कटता है, न 7 से 1 कटता है तो 1 into 3 3 वनजा 3, तो हो गया है उपर, और 1 into 7 यहीं 7 वनजा 7 हो गया है नीचे, तो यह इसका अंसर आ गया इसका अंसर निकालते हैं 1 upon 3 off की जिए multiply 3 by 7 यहाँ 3 नीचे और उपर यह मुझे कटते हुए दिखाए दे रहे हैं हमेशा कोई भी number आपका उपर हो और नीचे हो, अगर वो same table में आते हैं, तो वो उसी table से divide हो जाते हैं, इसी को हम कटना बोलते हैं, अब यह उपर और नीचे कहीं भी हो सकते हैं ऐसा नहीं है कि just इसके उपर ही हो बस एक numerator में होना चाहिए एक denominator में होना चाहिए कितनी भी दूर, left, right, कहीं पे भी हो बस उपर और नीचे होना चाहिए यहाँ 3 यहाँ हैं, लेकिन इसके उपर यहाँ हैं, तो इससे फरक नहीं है, यहाँ यह 2 है, मैंने 1 लिख दिया गलती से, यह 2 भाई 3 है तो 2 वन्जा 2 तो उपर तो यह 2 हो गया है और नीचे 7 मल्टिप्लाइ 1, 7 वन्जा 7 हो गया अब मेरे फाइनल आंसर से मैं देखता हूँ कि नीचे की जो बिल्कुल सेम है यानि किसी बच्चे के 7 में से let's suppose 7 में से 3 माक्स आई है और उसी टेस्ट में 7 में से 2 माक्स आई है, तो नीचे की चीज़ जब सेम हो जाती है, तो फिर हम उपर देखते हैं कि कौन चोटा है, कौन बड़ा है जो बड़ा होता है, वो ही बड़ा होता है तो 7 में से 3 बड़ा है यानि ये वाली साइट ग्रेटर है तो ये नंबर बड़ा है और ये किस से आया है ये आया है 1 by 2 of 6 by 7 से तो हम ये लिखेंगे अपने अंसर में therefore 1 by 2 of 6 by 7 is greater कोशन खतम, तो स्टूडियों बस इतना ही नेक्स्ट कोशन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियों में तब तक के लिए गुडबाए